हेलो ऑल, आज हम लोग देखेंगे मोका के अंदर कैसे हम लोग एक बेसिक सा ट्रैक स्टार्ट करेंगे। लास्ट क्लास में हम लोगों ने देखा था मोका का इंटरफेस, ये कैसे काम करते हैं, इसका टूल्स क्या है, इसका इंटरफेस वेरियस डिपार्टमेंट है, इसमें इंटरफेस का दो तीन टाइप्स है इसका अंदर। तो आज हम लोग देखेंगे कि इसके अंदर सबसे पहले हम लोग ट्रैक स्टार्ट कैसे करेंगे, मतलब हम लोग किस टूल को यूज करके हम लोग एक बेसिक सा ट्रैक कर सकते हैं। सो विदाउट एनी डिले हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाता है फाइल, मतलब हम लोगों को इंपोर्ट क्या करना है। तो क्लिक करते हैं फाइल पे। फाइल क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलता है न्यू प्रोजेक्ट, तो हम लोग न्यू प्रोजेक्ट क्लिक करते हैं। यहाँ पे ऑप्शन मिलता है इंपोर्ट क्लिप, फुटेज को इंपोर्ट करना है तो चूज करेंगे। ये मेरा फुटेज है, क्लिक करता हूँ इसके अंदर एंड आफ्टर that मैं यहाँ पे करता हूँ ओपन। तो जैसे मैं यहाँ पे ओपन करेंगे तो क्या होगा, ये सीक्वेंस है तो पूरे सीक्वेंस ही आ जाएगा, वैसा नहीं है कि ओनली एक इमेज आएगा। तो हम लोग क्लिक करेंगे यहाँ पे एंड आफ्टर that हम लोग just click on open. Open जैसे क्लिक करेंगे हम लोग देख पाएंगे यहाँ पे 0 से 180, मतलब 0 से स्टार्ट है 180 में लास्ट है। लोकेशन, हम लोग लोकेशन इसका कहाँ पे है, तो लोकेशन यहाँ पे हम लोगों का है, यहाँ पे जो एड्रेस दिखा ये मेरा लोकेशन है। आफ्टर that हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे फ्रेम रेट देख लेंगे 24 FPS। हाँ, इफ यू वांट तो हम लोग उसको चेंज कर सकते हैं, बट यहाँ पे चेंज करने का कोई जरूरी नहीं है। आफ्टर that हम लोग सब कुछ ठीक रख के यहाँ पे स्टार्ट फ्रेम है, एज स्टार्ट फ्रेम 0 से स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ पे स्टार्ट फ्रेम 0 है। यहाँ पे कोई भी चेंज करने का वैसा जरूरी है नहीं, जस्ट हम लोग यहाँ पे नेम चेंज कर सकते हैं अगर चाहिए तो। यहाँ पे सपोज हम लोगों का नेम चेंज करके मैं रख सकता हूँ एक basic track and after that मैं यहाँ पे कर देता हूँ ओके। तो जैसे मैंने ओपन किया यहाँ पे ये आ गया। आफ्टर that हम लोग वर्क स्पेस क्लासिक में है, क्लासिक से हम लोग इसको चेंज कर सकते हैं, big picture, roto, essential. Last class में ये सारे चीजें मैंने डिस्कस किया है। तो सपोज एग्जाम्पल बिग पिक्चर किया एंड हम लोग उसको प्ले कर दिया। प्ले का शॉर्टकट है स्पेस बार, अगर स्पेस बार मैंने हिट करूंगा तो यहाँ पे ये प्ले होना स्टार्ट करें। तो हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं फुटेज के अंदर मूवमेंट है, बहुत ही मूवमेंट है, ऐसा नहीं है कि एकदम मूवमेंट है नहीं, यहाँ पे जर्क हो रहा है फुटेज के अंदर, मतलब यहाँ पे अच्छे खासा मूवमेंट देखने को मिल रहा है। एक थोड़ा सा जार्की शॉट लग रहा है यहाँ पे, कैमरा के अंदर थोड़ा सा जर्क मिल रहा है। अगर हम लोग अच्छे से देखेंगे शुरू के अंदर, यू कैन सी यहाँ पे अगर बैक आ रहा है तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि थोड़ा सा यहाँ पे कहीं ना कहीं जर्क दे रहा है इस जगह पे। तो हम लोग कैसे इस चीज़ को ट्रैक करेंगे? बेसिकली हम लोग इस एरिया के अंदर ट्रैक करने वाले हैं, हम लोग इस एरिया को भी ट्रैक कर सकते हैं। तो कैसे ये चीज़ हम लोग कर सकते हैं वो देखेंगे। तो सेम थिंग, हम लोग अगेन बिग पिक्चर से चलते हैं। हम लोग आइदर क्लासिक में, आइदर हम लोग एसेंशियल में जा सकते हैं। तो लेट्स मैं प्रेफर करूंगा क्लासिक में जाने पे, तो क्लासिक में जाके इसको मैं स्टॉप करता हूँ, स्पेस बार फॉर स्टॉप। तो इसको कैसे ट्रैक करेंगे? तो ट्रैक करने से पहले हम लोग को देखना पड़ेगा कौन सा टूल लेना है हम लोगों को। तो लास्ट क्लास ऑलरेडी यहाँ पे डिस्कस किया था, ये कुछ टूल्स होते हैं हम लोगों का। तो हम लोग यहाँ पे अगर देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक्स स्प्लाइन करके टूल है, तो हम लोग एक्स स्प्लाइन टूल का यूज कर सकते हैं यहाँ पे एज ए ट्रैकिंग के लिए। तो just click on X spline, मैं एक्स स्प्लाइन पे क्लिक करना है, जस्ट क्लिक एंड होल्ड करके रखेंगे तो एक्स स्प्लाइन बेजियर बहुत सारे टूल आ जाएगा। तो हम लोगों को चाहिए एक्स स्प्लाइन, एंड ये एक्स स्प्लाइन प्लस है, अगर डाउन पे देखेंगे तो हम लोगों को एक्स स्प्लाइन चाहिए, अभी प्लस का कोई जरूरी नहीं है, बाद में हम लोग देखेंगे। सो एक्स स्प्लाइन ले लिया मैंने। यहाँ पे कोई भी शेप क्रिएट करूंगा ऐसे करके, तो ये एरिया मेरा सिलेक्ट हो रहा है। तो अभी के लिए मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ, not required, so select this one and delete it. तो मैं क्या करूंगा ना, we are in first frame, मैं जस्ट जूम का यूज करूंगा। जूम का यूज करने के लिए Z प्रेस करूंगा, I just press and hold Z in my keyboard, and मैं क्या करूंगा, मैं कीबोर्ड में Z प्रेस करके इसको क्लिक करके माउस से एंड मैं इसको जूम किया, तो क्या होगा ना, मैं इसको परफेक्टली देख सकता हूं। अब कैसे एक एरिया को सिलेक्ट करना है ताकि ये ट्रैक हो, तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट कि हम लोगों को फुटेज को ना एनालाइज करना पड़ता है, फुटेज को देखना पड़ता है इसका मूवमेंट कैसा है। तो ऑलरेडी हम लोगों ने फुटेज को देखा, तो जस्ट मैंने इसमें एक्सप्लेन पे क्लिक किया एंड लेट्स सी। अब हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं या आपके ऊपर डिपेंड करते हैं कि फुटेज कैसा है, आपको ट्रैक क्या करना है। हम लोग को इस एरिया के अंदर कुछ एक पोस्टर हो, कुछ एक लोगो हो, मतलब कुछ एक कोई भी एक चीज इसमें अटैच करना है, तो उसके लिए हम लोग इसको कैसे ट्रैक करेंगे। सो, हम लोग इसको लेट सपोज मैं इस एरिया को वैसे ट्रैक करूंगा, तो हम लोग क्या करेंगे ना, जस्ट एक एरिया ले लेंगे कि हाँ मेरे को just I am just clicking, मैं क्लिक कर रहा हूं, मैं क्लिक कर रहा हूं एंड यहाँ पे मैं जस्ट एक बार क्लिक करके और एक बार मैंने यहाँ पे राइट क्लिक कर लिया। सो, अगर मैंने जैसे इसमें राइट क्लिक किया, यू कैन सी कि मेरा क्या हुआ ना, ये क्लोज हो गया। एंड अगर ये जो हम लोगों का you can see this one the curve, जो मेरा यहाँ पे हैंडल है, टेंजेंट है, इसको ये बहुत स्मूथ है। अगर इसको लीनियर करना है तो हम लोग क्या करेंगे ना, जस्ट यहाँ पे जाएंगे एंड इसको जस्ट क्लिक कर लेंगे, जस्ट इसको क्लिक करके ड्रैग करेंगे, क्लिक करके ड्रैग करेंगे, क्लिक करके ड्रैग करेंगे, तो ये क्या हो गया ना, ये लीनियर शेप में आ जाएगा। तो जस्ट हम लोग एक शेप लेते हैं, एरिया डिफाइन करते हैं कि हाँ इस एरिया के अंदर मेरा ट्रैक होना चाहिए। तो मैंने क्या किया, इस एरिया को इसके ऊपर लगाया लाइक that, ऐसे करके लगाया। Z प्रेस करके मैं इसको छोटा कर सकता हूँ, देख सकते हैं आप। एंड मिडिल माउस क्लिक करके हम लोग उसको पैन करते हैं। अगर आप लोग मेरा इंटरफेस का वीडियो नहीं देखें तो जाके काइंडली चेक कर लीजिए, वहां पे मैंने डिटेल में इसको डिस्कस किया था। तो ना हम लोग क्या करेंगे, इसको ट्रैक करने वाले हैं। तो जैसे मेरा ये फिक्स हो गया, हम लोग इसको नाम दे सकते हैं, नेम कर सकते हैं। तो डबल क्लिक किया यहाँ पे एंड यहाँ पे मैंने इसमें लिख दिया फ्रंट साइड। अब इसको सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद सिंपल इसको करना है ट्रैक। तो ट्रैक करने से पहले हम लोग नीचे एक बार देख सकते हैं, देयर इज ए ऑप्शन, यहाँ पे एक ऑप्शन है ट्रैक। अब ट्रैक कौन सा चैनल को इसमें ट्रैक कर रहा है, मतलब ये जो फुटेज है, फुटेज में कौन सा इंफॉर्मेशन ये पिक कर रहा है। तो ये जो पिक कर रहा है ये लुमिनेंस इंफॉर्मेशन पिक कर रहा है। यहाँ पे डिफॉल्ट में लुमिनेंस सिलेक्ट है, अगर आपको लग रहा है कि चेंज करना है तो basically you can change auto channel, but luminance क्या होता है ना, यहाँ पे आउटपुट जो क्वालिटी होता है ट्रैकिंग का मैक्सिमम केसेस में ये अच्छा काम करता है। तो हम लोग इसमें लुमिनेंस रख सकते हैं। नीचे यहाँ पे कुछ मोशन है, मतलब फुटेज का मूवमेंट मोशन क्या है, ट्रांसलेशन है, पोजीशन हो रहा है चेंज, स्केलिंग हो रहा है, रोटेशन हो रहा है, पर्सपेक्टिव चेंज है या शेयर हो रहा है। तो अगर जैसे आपका फुटेज का मोशन होगा उसके अकॉर्डिंग अगर कोई भी चेंज करना है, अगर पर्सपेक्टिव चेंज हो रहा है तो वी कैन, हम लोग यहाँ पे इसको ऑन कर सकते हैं। तो मेश क्या है, मेश के बारे में डिटेल क्लास आएगा मेरा, तो अभी के लिए मेश में स्किप कर रहा हूँ। तो मेश एक बहुत अच्छा टूल है। तो मैं अभी पर्सपेक्टिव को भी ऑफ कर रहा हूँ, देखेंगे अगर ट्रैक नहीं हुआ, पर्सपेक्टिव चेंज लग रहा है, हो रहा है, तो देन हम लोग पर्सपेक्टिव को ऑन करके ट्रैक करेंगे for better result. Large motion, motion क्या है, स्मॉल मोशन है, मैनुअल ट्रैक करना पड़ेगा, क्या चीजें हैं। तो बेसिकली लार्ज मोशन पे मैं करता हूँ यहाँ पे, एंड यहाँ पे जो चीजें हैं मेश जनरेशन, मेश ट्रैकिंग, ये चीजें जो है ये मेश का रिलेटेड है, तो हम लोग जब मेश करेंगे तब उस टाइम पे हम लोग देखेंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है मिनिमम परसेंट पिक्सल यूज, तो कितने परसेंट पिक्सल ये यूज कर रहा है, तो वी कैन सी कि यहाँ पे 50% पिक्सल यूज कर रहा है। तो ये एक, एक देखने का मैटर है कि मैंने इस एरिया को सिलेक्ट किया, इतना एरिया मैंने सिलेक्ट किया, तो इसने क्या कर रहा है कि इसने 50% पिक्सल यूज कर रहा है। नाउ हम लोग अगर मैंने इसका डिफरेंस मैं दिखाना चाहता हूं आपको, अगर मैं इसको कर देता हूं ऑफ एंड नाउ मैं क्या करता हूं, मैं एक यहां से न्यू लेता हूं एंड नाउ मैं एक यहां से स्मॉल एक छोटा सा शेप लेता हूं लाइक दिस। तो नाउ अगर देखेंगे ना तो यू कैन सी हियर, हम लोग देख पाएंगे मिनिमम परसेंट पिक्सल यूज 90। आ, ये टेक्निकली बोला जाता है कि अगर मिनिमम परसेंट पिक्सल यूज्ड ज्यादा होता है तो आउटपुट अच्छा होता है, ये, ये टेक्निकली बोला जाता है, ये होता भी है। अब सी ऐसे नहीं है कि अगर मेरा फिफ्टी परसेंट आ रहा है फोर्टी मतलब, मतलब मेरा ट्रैक खराब होगा, ये भी बात सही नहीं है, ये भी ठीक नहीं है। ट्रैक तो होगा बट ट्राई टू डू अगर ये 80-90% होता है तो ये ट्रैक हम लोग ये समझते हैं कि हाँ ये ट्रैक अच्छा होगा, ये एक, एक टेक्निक्स है। तो हम लोग अगर ये 90% आता है, देन हम लोग अगर इसको जस्ट ऐसे करके हम लोग एक, एक एरिया डिफाइन कर लेते हैं कि हाँ मैं इस एरिया के अंदर इसको रखना चाहता हूं, एंड अगेन मैं जस्ट क्लिक करके इसको मैं ऐसे कर दिया। तो अभी ये बेसिकली क्या हो गया, ये यहाँ पे ऐसे करके सेट हो गया। तो ये इस एरिया के अंदर ट्रैक करके मेरे को देगा। सो, ऐसे रख दिया मैंने। एंड ये जो 50% है मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद मैं इसको सिंपली डिलीट करता हूँ, वो नहीं चाहिए बिकॉज मेरा यहाँ पे 90% पिक्सल यूज आ रहा है। हालांकि अगर 50% आ रहा है आप इसको ट्रैक कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ट्रैक नहीं होगा, ये बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पे जाके सेम थिंग मैं यहाँ पे आ, नाम दे देता हूँ फ्रंट साइड। जैसे ये हो गया डन, एक बार देख लेंगे यहाँ पे क्या आ रहा है। पर्सपेक्टिव को मैं अभी के लिए ऑफ करके रखता हूँ, यहाँ पे और चेंजेस का कुछ जरूरी नहीं है। 0 टू 180 फ्रेम का शॉट है तो 0 टू 180 फ्रेम हम लोग यहाँ पे भी देख सकते हैं, 0 टू 180 फ्रेम जैसे ये हो गया, और यहाँ पे कोई भी चेंज करने का जरूरी नहीं है अब तक के लिए। एंड सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आ जाता है कि ट्रैकिंग, तो यहाँ पे हम लोग आएंगे। यहाँ पे आने के बाद यू कैन सी कि ट्रैक फॉरवर्ड, एंड अगर हम लोगों का एक एक फ्रेम जाना है तो वो भी हम लोगों को मिल जाता है track to the next frame. अगर एक एक फ्रेम करना है तो यू कैन क्लिक हियर, अगर डायरेक्ट एकदम first to last forward track कर देना है तो यहाँ पे हम लोग क्लिक कर सकते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, रिमेंबर दैट थिंग, यहाँ पे जो है ये प्ले पॉज का बटन है, ये ट्रैकिंग का बटन नहीं है। ट्रैकिंग का button you can see here, यहाँ पे देख सकते हैं ट्रैक करके लिखा हुआ है, एग्जैक्टली उसका राइट साइड में मिल जाएगा आपका ट्रैकिंग का बटन। तो जस्ट मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया, मैं थोड़ा सा इसको जूम करने वाला हूँ, मैं जेड प्रेस करके जूम किया।
आ, हम लोग इसको अगर यहाँ पे चल के बिग पिक्चर में देखेंगे तो ये ऐसे देखेगा। अगर हम लोग इसको यहाँ पे देखने के बाद, मतलब बिग पिक्चर करने के बाद यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं tracking, so just click it. तो मैंने यहाँ पे ट्रैकिंग में क्लिक किया ना, हम लोग देखेंगे कि ये आ, कितने ट्रैक ले रहे हैं, मतलब इसका ट्रैकिंग कैसे आ रहा है। तो यू कैन सी हम लोग देख पा रहे हैं इसका ट्रैकिंग तो अभी चल रहा है, ये ट्रैकिंग ले लिया है। तो ये कितना ट्रैकिंग लेता है, कैसे ट्रैकिंग लेता है, जस्ट यही देखेंगे कि कैसे हम लोग उसको चीजों को ट्रैक करेंगे। तो हम लोग देख पा रहे हैं कि जैसे जैसे इसका शेप है उसके अकॉर्डिंग ही इसका ट्रैक यहाँ पे काम करना स्टार्ट हुआ है। यू कैन सी नाउ हम लोग अगेन बिग पिक्चर से चल के हम लोग अगेन एसेंशियल या क्लासिक में जाएंगे। तो ये था मेरा ट्रैकिंग। तो जैसे ही मेरा ये ट्रैकिंग हो गया, अब हम लोगों को ये चेक करना पड़ता है कि मेरा जो ये ट्रैक हुआ ये कितना एक्यूरेट है, ये कितना परफेक्ट है। तो वो चेक करने के लिए हम लोग जीरो फ्रेम पे आते हैं। हम लोग जीरो फ्रेम से स्टार्ट किया था। इस फ्रेम पे आने के बाद यहाँ पे आप हम लोगों को मिल जाता है कि प्लानर सरफेस, ये एक सरफेस दिखाता है, शो प्लानर सरफेस इसको बोलते हैं। एंड यहाँ पे हो जाता है ग्रिड। ये दो का यूज बहुत होता है। अगर हम लोग इसमें क्लिक करते हैं, जस्ट मैंने इसमें क्लिक किया, तो यहां से हम लोग क्या करने वाले हैं, यहां से हम लोग ये देख पाएंगे कि हम लोग यहाँ पे कौन से एरिया पे, कौन सा एरिया के अंदर हम लोग कोई भी चीज को अटैच करने वाले हैं। तो सपोज मैं क्या करता हूं, मैं इसको यहां तक, इसको यहां तक, नॉट एकदम एज टू एज मैं कर रहा हूं, आप लोग देख पा रहे हैं। मैं एक मेरे हिसाब से, मेरा अकॉर्डिंग, मैं आपको जस्ट समझाने के लिए चीज को मैंने क्या कर रहा हूं, इसको जूम कर लेना, नहीं तो क्या होगा इसमें एनिमेट होने का चांसेस है, ये मतलब इसको मूव होने का चांसेस है। तो हम लोग जूम करके जेड प्रेस करके मैंने जूम किया एंड मैं स्क्रॉल बटन से मैं क्या कर रहा हूं कि चीजों को ठीक कर रहा हूं। यू कैन सी हम लोग देख पा रहे हैं कि अगर हम लोग ऐसे करेंगे तो यू कैन सी अगेन मैं इस टूल पे आ जाता हूँ, यहाँ पे आ जाता हूँ, यहाँ पे अगेन इस टूल पे आ जाता हूँ एंड अगेन यहाँ पे आके मैं ये सारे चीज़ को ठीक करने का कोशिश कर रहा हूँ। यू कैन सी बस। तो अब अब मेरे को लग रहा है कि हाँ ये अभी के लिए मेरा ठीक आउटपुट दे रहा है। अगर मेरे को लग रहा है कि ये ठीक है तो ऐसे हम लोग छोड़ देंगे एंड इसको एक बार प्ले करके देखेंगे कि ये जो ब्लू कलर का ये तो स्लिप नहीं हो रहा है या ये स्लिप नहीं हो रहा है। यू कैन सी ये यहाँ से मूव तो या नहीं हो रहा है, हम लोगों को ये चेक करना पड़ेगा। तो वी कैन सी ये ऐसे हो रहा है। वी कैन सी जैसे जैसे वो वहाँ से मूव हो रहा है, मतलब जैसे जैसे हम लोगों का फुटेज मूव हो रहा है कैमरा, उसके अकॉर्डिंग ये मूव हो रहा है। आ, और हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक हम लोग इसको लगा सकते हैं कि एक ग्रिड लगा के भी हम लोग देख सकते हैं कि ग्रिड कैसे है, ग्रिड फुटेज के अकॉर्डिंग मूव हो रहा है कि ग्रिड मेरा जो है ये यहाँ से स्लिप हो रहा है। तो ये चीज हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं। मैं और भी अच्छा दिखने के लिए मैं क्या करूंगा, मैं इसमें क्लिक करूंगा, ग्रिड को मैंने ऑफ कर दिया एंड जूम करके इसको मैं सिलेक्ट करके I am trying to do this one कि एकदम एज टू एज। तो अब हम लोग देखेंगे कि अगर एज टू एज तो कोई जगह स्लिप तो नहीं हो रहा है। तो जैसे ही हम लोग इसको वैसे लगाया एंड now हम लोग क्या करने वाले हैं, मैं इसको लगा के भी चेक कर सकते हैं। So if I click it and अगर चेक करेंगे तो हम लोग देख पाएंगे कि ये अगर अगर जूम करके देखेंगे तो यहाँ पे ये लग रहा है कि ये कहीं ना कहीं स्लिप हो रहा है। अगर हम लोग देखेंगे इस एरिया को, ये तो ठीक था, बट ये कहीं ना कहीं गड़बड़ यहाँ पे लग रहा है। अगर हम लोग अच्छे से देखेंगे तो ये गड़बड़ यहाँ पे लग रहा है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम लोगों का तो 90 था, बट यहाँ पे ये कुछ ना कुछ यहाँ पे चेंजेस हो रहा है। तो लेट्स सी हम लोग क्या करेंगे, मैं इसको ऑफ करता हूँ, अगेन सरफेस को ऑफ करता हूँ एंड इसको भी मैंने ऑफ कर दिया, इसका डेटा को एंड आई बटन को। अब हम लोग क्या करेंगे ना, हम लोग एक जूम करके इसका एक न्यू लेंगे, एक न्यू एक्स स्प्लाइन ले लिया एंड सेम वे पे मैं just click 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 and click and again right click. अब ये होने के बाद मैं क्या करूंगा, जस्ट इसको क्लिक करके ड्रैग कर दूंगा। मैं अगेन जस्ट एक एरिया डिफाइन कर रहा हूं कि हाँ इस एरिया के अंदर मेरे को ट्रैक करना है। सो, आप लोग देख सकते हैं कि एक बार ट्रैक अच्छा हो जाएगा, वैसा नहीं है। आपको ये चीजें करके देखना पड़ेगा कि हाँ ये ट्रैक कैसे हो रही है। यहाँ अगर यहाँ पे देखेंगे कुछ कलर का भी ऑप्शंस है, सो ट्रैकिंग पे कलर का भी ध्यान देना पड़ता है, कॉन्ट्रास्ट एरिया पे जनरेट करना पड़ता है, तो बहुत कुछ चीजें हैं। तो मैंने अब ये किया, हालांकि यहाँ पे 50% आ गया, सो डज नॉट मैटर, ये अभी के लिए तो 50% कर रहा हूँ। एंड यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, पर्सपेक्टिव को ऑन करता हूँ। पर्सपेक्टिव ऑन करने के बाद हम लोग सेम चीज सबको वैसे ही रखेंगे, कोई भी चेंजेस नहीं करते हैं यहाँ पे। एंड यहाँ पे मैं यहाँ पे जस्ट लिख ले रहा हूँ यहाँ पे front and select it and इसको कर देता हूँ मैं यहाँ पे track. So just click on that track. अब देखते हैं कि ये कुछ चेंजेस निकल के दे रहा है या ये पहले जैसे ट्रैक हो रहा है। तो लेट्स सी, देखते हैं, ये ट्रैक तो हो रहा है।
तो ये यहाँ पे ट्रैक परफेक्टली लग रहा है कि हाँ ये ट्रैक तो दे रहा है। तो हाँ यहाँ पे एक ट्रैक तो दिया इसने। ना हम लोग क्या करेंगे, लेट्स क्लिक ऑन दैट। हम लोग इसमें क्लिक करेंगे प्लानर सरफेस में, वी आर इन फर्स्ट फ्रेम। अब हम लोग क्या करेंगे, जूम करेंगे जेड प्रेस करके एंड चेक करने के लिए मैं इसको ट्राई करूंगा कि एकदम एज टू एज इसके साथ ये रहे। तो ऐसे करके हम लोग एज टू एज रखने का कोशिश करेंगे। सो यू कैन सी कि एज टू एज ऑलमोस्ट यहाँ पे मैंने कोशिश किया रखने का, एंड, uh, यहाँ पे भी ऑलमोस्ट अगर देखेंगे तो ये थोड़ा सा यहाँ पे लग रहा है कि हाँ कुछ चेंजेस यहाँ पे हो रहा है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे करके अभी के लिए मैं ऐसे इसको लगा रहा हूँ। अब हम लोग देखेंगे कि हाँ यू कैन सी कि एज टू एज है, बहुत बहुत ज़्यादा ख़राब ट्रैकिंग मेरे को नहीं दिया है। यू कैन सी कि एक अच्छा ट्रैकिंग मेरे को यहाँ पे मिल रहा है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है, जैसे एडजस्ट ट्रैकर है, हम लोग इसको ट्रैक को एडजस्ट भी कर सकते हैं। हालांकि मैंने जैसे एक बेसिक दिखा रहा हूँ कि आप इसको कैसे ट्रैक कर सकते हो। तो यू कैन सी कि मैं बहुत डिटेल में जाके आपको बोल रहा हूँ कि हाँ ऐसे करके आप इसको ट्रैक कर सकते हो। नाउ अगर होता है कि मैं इस एरिया को भी ट्रैक चाहिए, इस एरिया को, तो अब कैसे करेंगे? तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग अलग से भी जनरेट कर सकते हैं कोई भी शेप को। अगर हम लोग अलग से जनरेट करते हैं, लेट सपोज मैं इसको सिलेक्ट करके डिलीट कर रहा हूँ कीबोर्ड के, जस्ट प्रेस डिलीट बटन, और अगर यहाँ पे करना है तो हम लोग क्या करेंगे, let's start from the last frame, because see first frame पे ये चीज नहीं दिख रहा है, बट अगर लास्ट फ्रेम पे चलते हैं ना तो ये चीज दिख रहा है। तो हम लोग लास्ट फ्रेम पे जाएंगे, लास्ट फ्रेम पे जाके सिलेक्ट करेंगे इसको, and same process I just एक ऐसे करके मैंने एक एरिया ले लेता हूँ। अगर मेरे को इतना तक चाहिए तो मैं एक ऐसे करके एरिया ले लेता हूँ, राइट क्लिक। यहाँ पे ऑलरेडी ये आ चुका है बिकॉज ये ऑलरेडी सिलेक्टेड है, तो मैंने यहाँ पे जस्ट क्लिक करके डीसिलेक्ट कर दिया। जूम करता हूँ and just click on that, ऐसे करके मैंने क्लिक कर दिया। यू कैन सी इसका एक्यूरेसी जो है ये 90% पिक्सल यूज हो रहा है। ये तो बोल सकते हैं कि ये हो सकता है अच्छा आउटपुट दे। तो हम लोग ऐसे करके हम लोग क्या करते हैं ना, एक इजीली एक शेप क्रिएट कर सकते हैं। तो हम लोग इसको ऐसे करके बना दिया, बस इनफ। जैसे ये यहाँ पे परफेक्टली एक मेरा शेप बना दिया, तो ये 90% है। मैं पर्सपेक्टिव को ऑन कर लेता हूँ ताकि अच्छा ट्रैकिंग हो जाए। एंड आफ्टर दैट यहाँ पे मैं ले लेता हूँ साइड। तो जैसे ही ये यहाँ पे मैंने कैप्स ऑन करके इस कर दिया, मैंने साइड कर दिया। एंड आफ्टर दैट मैं क्या करूंगा, इसका फ्रंट का क्या कर लेना फॉर, uh, बेटर आपका सिक्योर करने के लिए आप सिलेक्ट करना इसको, एंड इसका डेटा जो है ना ट्रैकिंग जो सेटिंग है इसको ऑफ कर देना एंड इसको भी ऑफ कर देना because now not require for that. तो नाउ सिलेक्ट दिस वन। अब मैंने इसको सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद सिंपल सा इसको ट्रैक करना है। अब ट्रैक करने के लिए क्या करना है, तो, लेट्स uh, अगर हम लोग लास्ट फ्रेम पे यू कैन सी, हो सकता है गलती से मेरा यहाँ पे दो की पड़ गया है, तो uh, मैंने एक्चुअली क्या किया, इस फ्रेम पे शायद इसको सेट कर लिया, हाँ यू कैन सी। तो डोंट वरी अबाउट दैट। मैंने लास्ट फ्रेम पे आया एंड uh, इसको एक बार मैं फिर से लास्ट फ्रेम पे ठीक कर लेता हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना दे। तो ऐसे करके जस्ट मैं एक शेप लेता हूँ कि इस एरिया मेरा ट्रैक होना चाहिए। हाँ, तो इस एरिया के अंदर मेरा ट्रैक होगा। तो मैंने एक शेप बनाया, ये लास्ट फ्रेम है एंड आफ्टर दैट मैं करूंगा इसको ट्रैक बैकवर्ड। सो यहाँ पे होता है track backward. So just click, मैंने लास्ट फ्रेम से जस्ट यहाँ पे क्लिक कर दिया तो ये क्या होगा, ऑटोमेटिकली ट्रैक होता रहेगा। अब ये कितना ट्रैक होगा ये देखना है बिकॉज कुछ देर के बाद ये नहीं दिख रहा है। तो देखते हैं ये क्या करता है। तो अभी तक तो ये सही ले रहा है, परफेक्ट जा रहा है एंड यहाँ पे ये बहुत अच्छे से जीरो फ्रेम तक लिया है बिकॉज यू कैन सी अगर जूम करेंगे तो इतना पार्ट तो थोड़ा सा दिख रहा है यहाँ से ना, तो इजीली हम लोग इसको ट्रैक तो कर लिया। आफ्टर दैट हम लोग देख पाएंगे कि ये कितना एक्यूरेट हुआ है, उसके लिए हम लोग यूज करेंगे प्लानर सरफेस। तो लास्ट फ्रेम पे मैं जाता हूँ एंड यहाँ से हम लोग ले लेंगे प्लानर सरफेस। तो just click on planar surface. अगर देख लेते हैं और एक बार इसको थोड़ा प्ले करके यू कैन सी एक यहाँ पे जर्क आ रहा है। ये जर्क इसलिए आ रहा है बिकॉज हम लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे ना गलती से मेरा यहाँ पे की लग गया था। आफ्टर दैट हम लोग यहाँ पे आ जाएंगे एंड सेम थिंग मैं इसको कोशिश करूंगा कि लास्ट तक रहे ताकि थोड़ा सा हम लोगों को समझ में आ जाए कि कोई चेंजेस वगैरह हो रहा है कि आ, यहाँ पे चेंजेस वगैरह नहीं हो रहा है। तो एटलीस्ट मैंने एक शेप जनरेट किया जो ऑलमोस्ट लास्ट तक है एंड इसको जस्ट एक बार प्ले करके हम लोग देखेंगे कि जस्ट मैनुअली मैं माउस से जस्ट इसको स्क्रॉल करके देख लेना कि हाँ ये आ, कितना तक आउटपुट दे पा रहा है। हाँ तो ठीक है, आ, हम लोग देख पा रहे हैं कि ठीक ठाक एटलीस्ट ले रहा है। We can click on that. हम लोग ग्रिड को क्लिक किया एंड ग्रिड को प्ले करके देख पा रहे हैं कि हाँ वो परफेक्टली अटैच हुआ कि नहीं हुआ है। ठीक है, तो ये था एक चीज कि हाँ ऐसे करके हम लोग ट्रैक को देख सकते हैं कि कितना एक्यूरेट ट्रैक हुआ है मेरा। आफ्टर दैट मैं इसको ऑफ करता हूँ, इसको भी ऑफ करता हूँ। ये होने के बाद मैं फ्रंट का जो सेटिंग था एंड आई बटन था इसको मैंने ऑन किया एंड वी कैन सी कि ये दोनों ही यहाँ पर ट्रैक हुआ है। आफ्टर दैट अगर, अगर हम लोगों को चाहिए कि नहीं यहाँ पे जस्ट एग्जाम्पल के लिए कोई ऐड करके देखना है कि हाँ ये ट्रैक हुआ कि नहीं हुआ, तो just click on the front, front में क्लिक करना है। यहाँ पे ऑप्शन मिलता है इंसर्ट क्लिप। अगर कोई भी चीज को इंसर्ट करना है, कोई भी इमेज को इंसर्ट करना है, हालांकि this is not a compositing software, ये सारी चीज हम लोग कंपोजिट में करेंगे जब हम लोग न्यूक में या आफ्टर इफेक्ट्स में या फ्यूजन में लेके जाएंगे, बट फिर भी फॉर एग्जाम्पल मैं दिखा रहा हूँ, अगर इंसर्ट क्लिप फॉर चेकिंग के लिए अगर हम लोग कुछ ऐड करना, लाइक लोगो, मोका का लोगो अगर क्लिक करेंगे तो इवेंट प्ले करेंगे तो ये मोका का लोगो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अगर हम लोग क्लिक करके देखेंगे कि यहाँ पे यू कैन सी ग्रिड है, अगर ग्रिड में क्लिक करेंगे तो देख पाएंगे कि ये परफेक्टली जो ग्रिड है ये इसके साथ ट्रैक हुआ है कि नहीं हुआ है। वैसे बहुत सारी चीजें हैं, ग्रिड 32 इसका साइज डिपेंड करता है, ऐसे ये ट्रैक हुआ कि नहीं हुआ ये देख सकते हैं। तो हम लोग क्या किया, इसको कर देता हूँ ग्रिड 16 इंटू 16। सेम वे पे अगर यहाँ पे भी ऐड करना है तो साइड में क्लिक करना है and same thing insert clip में जाना है। इंसर्ट क्लिप मतलब कोई भी चीज को इंसर्ट करना है तो just click it and same thing 16 into 16। तो हम लोग देख पाएंगे कि इजीली यहाँ पे ये सारे चीजें इजीली यहाँ पे काम करना स्टार्ट हो गया है। यू कैन सी इजीली ये देख पा रहे हैं कि हाँ ये ट्रैक अच्छे से यहाँ पे लिया है। अगर हम लोग चाह रहे हैं कि नहीं दूसरा कुछ ऐड करने वाले हैं तो यहाँ वो भी कर सकते हैं। इंसर्ट क्लिप में जाना है, you can see here import. अगर आपके पास कुछ चीजें हैं जो यहाँ पे इंपोर्ट करना है तो आप लोग इंपोर्ट कर सकते हैं, अदरवाइज मेक इट नन भी रख सकते हैं। सो, क्या होगा, ये डेटा हम लोग कोई भी कंपोजिटिंग सॉफ्टवेयर में जाके वहां पे फिर हम लोग उसको ऐड कर सकते हैं। So again it's depend upon you. अगर यहाँ पे इंपोर्ट कुछ करना है, इंसर्ट करना है, सो कैसे करेंगे? तो सपोज मैं क्या करता हूँ, इंसर्ट क्लिप में जाता हूँ, जस्ट क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ। चूज कहाँ से इंपोर्ट करना है, मैं यहाँ पे ये क्लिक किया, इंपोर्ट ऑप्शन क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे सपोज, अ, यहाँ पे आके देखो you can see the box square, बहुत सारी चीजें हैं यहाँ पे। तो अगर मेरे को ये लेना है तो जस्ट क्लिक करता हूँ and after that open. So just this is for an example मैं दिखा रहा हूँ एंड जस्ट इंपोर्ट। तो इंपोर्ट करने के बाद वी कैन सी कि ये एक बॉक्स का शेप, मतलब जो भी हम लोग इंपोर्ट करना है वो यहाँ पे आ चुका है। सेम थिंग अगर यहाँ पे लगाना है ये चीजें तो सेम थिंग साइड को क्लिक करना है, यहाँ पे इंसर्ट क्लिप में यहाँ पे क्लिक करना है, इंपोर्ट करना है एंड आफ्टर दैट चूज में जाके यहाँ पे क्लिक करना है इसको एंड देन अगेन ओपन करना है एंड देन अगेन यहाँ से इंपोर्ट करना है। So see it's it's for an example मैंने दिखाया। uh, ऐसे करके जस्ट चेक करना है कि हाँ आपका जो ट्रैक है ये कितना है, ये कितना परफेक्टली यहाँ पर ट्रैक हुआ है, ठीक है। सो, अगर हम लोग ये चीज़ें को ऑफ करना है कि we don't need that shapes and all, तो हम लोग यहाँ पे जाके you can see this one, हम लोग इसको जाके इसमें टेंजेंट को ऑफ कर सकते हैं, हम लोग यहाँ पे जाके शेप को ऑफ कर सकते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सारे चीज ऑफ हो जाएगा, मतलब ये चीजें हाइड हो गया, डिलीट नहीं हुआ है। तो जस्ट अगर हम लोग इसको बिग पिक्चर करेंगे, सिलेक्टेड एंड यहाँ पे जाएंगे big picture and after that for testing purpose हम लोग इसको चेक करके देख सकते हैं कि हाँ ये मेरा जो ट्रैक है ये ठीक है कि नहीं है। सो, ये था हम लोगों का बेसिक ट्रैकिंग कि हाँ ऐसे करके हम लोग ट्रैकिंग कर सकते हैं। इसका बहुत सारे तरीका है कि आप इससे ट्रैक करो, फिर न्यूक में चले जाओ, फ्यूजन में चले जाओ, बहुत सारी चीजें हैं। आई जस्ट शोड यू कि एक कैसे करके हम लोग ट्रैक करेंगे। सो सेम थिंग अगर मैंने क्लासिक में चलता हूँ, मैं फटाफट क्या करता हूँ सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड इसको जो बॉक्स है मैं इससे ग्रिड 16:6 कर लेता हूँ, सिलेक्ट फ्रंट करता हूँ, इंसर्ट क्लिप ऑफ 16:16 कर लेता हूँ। सो, ऐसे करने से क्या हो गया, ये तो मेरा ये हो गया एंड आफ्टर दैट ये इजीली हम लोग प्ले कर सकते हैं। So this is the way कि हम लोग ट्रैक कैसे करेंगे, ट्रैक करने के बाद कैसे हम लोग देखेंगे कि ट्रैक कैसे हुआ है। सो, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो please share my video, subscribe my channel, ताकि न्यू वीडियो जब भी करेंगे नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। ऐसे करते करते हम लोग इसका एडवांस वे में भी पहुंचेंगे, मोका का पूरा सीरीज करेंगे हम लोग, पेंट से लेके रोटो से लेके ट्रैक से लेके सब कुछ करेंगे कि कैसे हम लोग ट्रैक करते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.